Nitin Gadkari ने ठोक दिया PM पद पर दावा। केंद्रीय मंत्री के बयान से बीजेपी हुई परेशान। गडकरी के बदले तेवरों ने बढ़ाई पार्टी की बेचैनी। अपनी ही सरकार को गडकरी ने दिखाया आईना। केंद्रीय मंत्री Nitin Gadkari एक बार फिर चर्चाओं में हैं। लोकसभा चुनावों से पहले उनके बयान एक बार फिर बीजेपी सरकार को परेशान करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि गडकरी ने एक बार फिर से PM पद की दावेदारी पर संकेतों में दावा कर दिया है। वैसे तो गडकरी अपनी बात सीधे शब्दों में कहते रहे हैं, लेकिन जब से उन्हें बीजेपी में किनारे लगाने की कोशिशें शुरू हुई, उसके बाद से वे बेहद सधे अंदाज में भी बोलने लगे हैं। लेकिन अब गडकरी ने जो कहा है वो पिछले 10 साल में बीजेपी की नीतियों पर तंज माना जा रहा है। दल बदल और गठबंधनों में तोड़फोड़ पर गडकरी ने सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने यहां तक कह दिया है कि आजकल सिर्फ एक विचारधारा रह गई है और वो सत्ता की विचारधारा। जहां सत्ता मिले वहीं सभी लोग चल देते हैं। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि आखिर चुनावों से पहले अचानक गडकरी के बदलते तेवर किस ओर इशारा कर रहे हैं। केंद्रीय मंत्री को आरएसएस का करीबी माना जाता है। संघ मुख्यालय नागपुर में है और गडकरी नागपुर से ही सांसद हैं। वैसे दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि इस बार मोदी शाह की बीजेपी शायद गडकरी को लोकसभा चुनाव में टिकट नहीं देगी और इसके संकेत गडकरी के बयानों में भी दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि अच्छे काम करने वालों को सम्मान नहीं मिलता है और गडकरी के इसी बयान को लेकर आज अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे बात। मैं आराधना। तो क्या गडकरी ने दे दी है PM मोदी को सीधी चुनौती? गडकरी ने ठोक दी है PM मोदी पर दावेदारी। अच्छा काम किया लेकिन नहीं मिला सम्मान। खराब काम करने वालों पर गडकरी ने कह दी बड़ी बात। बीजेपी की दूसरे दलों को तोड़ने वाली नीति पर भी साधा निशाना। मुंबई में हुए एक कार्यक्रम में Nitin Gadkari ने कहा है कि एक बात तय है कि जो अच्छा काम करता है उसे सम्मान नहीं मिलता और जो खराब काम करता है उसे कभी सजा नहीं मिलती। Nitin Gadkari मोदी सरकार में शायद एकमात्र नेता हैं जिनके काम की तारीफ PM मोदी से लेकर विपक्षी दल का हर नेता करता है। खासतौर पर देश में हाईवे निर्माण को लेकर जिस तरह से गडकरी ने नीतियां बनाई, उन्होंने ये नहीं देखा कि राज्य में सरकार बीजेपी की है या फिर बीजेपी विरोधी पार्टी सत्ता में है, और इसी के चलते गडकरी अपनी ही पार्टी के हाईकमान के निशाने पर रहे। मोदी सरकार में 10 सालों में गडकरी से ये मंत्रालय नहीं लिया गया, लेकिन गडकरी का सम्मान पार्टी में नहीं हुआ। वैसे कहे तो अच्छे काम की सजा ही मिली उन्हें। डेढ़ साल पहले पार्टी ने Nitin Gadkari को बीजेपी संसदीय बोर्ड और केंद्रीय चुनाव समिति से बाहर कर दिया।
इस समय बीजेपी के जितने भी पूर्व अध्यक्ष जो सक्रिय राजनीति में हैं, वो सभी पार्टी के संसदीय बोर्ड और केंद्रीय चुनाव समिति में शामिल हैं। लेकिन सजा सिर्फ गडकरी भुगत रहे हैं और दावा किया जा रहा है कि ये सजा गडकरी को अच्छे कामों के चलते मिली है, क्योंकि गडकरी को PM पद का दावेदार भी माना जा रहा है और उनके कई बयान सीधे PM Modi के खिलाफ दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अब गडकरी ने साफ कर दिया है कि वो अभी चूके नहीं हैं। गडकरी केंद्र में मंत्री हैं, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके हैं। ऐसे में अब उनके निशाने पर सीधे सीधे PM पद ही दिख रहा है। इसके साथ ही दूसरे दलों में सेंधमारी को लेकर भी गडकरी ने अपनी पार्टी की नीतियों पर सवाल उठा दिए हैं। विचारधारा में बदलाव को लेकर दल बदलने वाले नेताओं पर साधा निशाना। दल बदल और पार्टियों में तोड़फोड़ पर गडकरी ने जताई चिंता। गडकरी के निशाने पर Nitish Kumar की पलटी मार राजनीति। विचारधारा पर टिके रहने वाले लोगों की देश में हो रही है कमी। आजकल लोगों की विचारधारा कमजोर पड़ती जा रही है। दक्षिणपंथी हो या वामपंथी, आजकल सभी अवसरवादी दिखाई देने लगे हैं। अधिकांश लोग सत्ताधारी दल से जुड़ना चाहते हैं। विचारधारा पर अड़े रहने वालों की संख्या लगातार कम होती जा रही है। विचारधारा में गिरावट होना लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है। दरअसल पिछले 10 सालों में बीजेपी की नीति रही है दूसरे दलों के बड़े नेताओं को टारगेट करो और उन्हें अपने पाले में कर लो। इसके लिए केंद्र की जांच एजेंसियां भी बीजेपी की पूरी तरह मदद करती रही हैं। दावा तो यहां तक किया जाता है कि अजित पवार और एकनाथ शिंदे की विचारधारा में बदलाव के पीछे केंद्र की जांच एजेंसियां थी और हाल ही में Nitish Kumar की पलटी मार सियासत पर भी गडकरी ने तंज कसा है। 13 जनवरी को Nitish Kumar इंडिया गठबंधन की बैठक में मोदी सरकार को केंद्र की सत्ता से हटाने की रणनीति बना रहे थे और इसके ठीक 15 दिन बाद वो एनडीए में शामिल हो गए और अब मोदी सरकार की ही गुणगान कर रहे हैं। 15 ही दिन में Nitish Kumar की सियासी विचारधारा बदल गई। वैसे Nitish Kumar के टारगेट पर भी कुछ दिनों पहले तक PM पद होता था, अब सीएम पद भी बचना मुश्किल दिख रहा है। वैसे ये पहली बार नहीं है जब Nitin Gadkari के बयान से बीजेपी के सहयोगी और बीजेपी हाई कमान बैकफुट पर दिखाई दिया हो। गडकरी कई बार अपनी पार्टी को निशाने पर ले चुके हैं, खासतौर पर चुनावी वादे और बड़े-बड़े दावे करने वाले। सवाल उठ रहे हैं कि कहीं गडकरी के निशाने पर PM Modi तो नहीं। ये हम नहीं, गडकरी के बयान ही इशारा कर रहे हैं। गडकरी ने कहा था, जनता को वो नेता अच्छा लगता है जो बड़े-बड़े सपने दिखाता है। मैं सपने नहीं दिखा पाता, जो बोलता हूं डंके की चोट पर बोलता हूं। विपक्ष भी बड़े-बड़े वादों को लेकर मोदी सरकार पर उठाता रहा है सवाल। दावे और वादों को लेकर गडकरी के बयान से मुश्किल में मोदी सरकार। इससे पहले बीजेपी नेता ने बड़ा बयान दिया था, कहा था कि सपने दिखाने वाले नेता लोगों को बहुत अच्छे लगते हैं। गडकरी के इस बयान का समर्थन तो विपक्ष भी करता है। विपक्ष खास तौर पर इंडिया गठबंधन के नेता दावा करते हैं कि PM Modi सपने बेचते हैं।
पंद्रह लाख रुपए हर व्यक्ति के खाते में, काला धन की वापसी, हर साल दो करोड़ रोजगार, हर व्यक्ति को घर, इस जैसे कई बड़े बड़े सपने PM मोदी ने देश की जनता को दिखाए, लेकिन कोई भी सपना पूरा नहीं हुआ। वैसे गडकरी ने तो यहां तक कहा कि जब सपने पूरे नहीं होते तो जनता उनको पीटती भी है। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि क्या इस बार बीजेपी को जनता सबक सिखाने के लिए तैयार है? गडकरी ने इससे पहले भी कई बयान दिए हैं जो उनकी ही पार्टी की नीतियों पर सवाल खड़े करते रहे हैं, खास तौर पर केंद्र सरकार की नीतियों पर, और इसका उन्हें नुकसान भी हुआ है। वैसे दावा तो किया जा रहा है कि पार्टी नागपुर सीट पर इस बार महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस को उतार सकती है, यानी गलत काम की सजा लोगों को मिलती है या नहीं मिलती, लेकिन गडकरी को उनकी बयानबाजी के चलते सजा जरूर मिलती दिखाई दे रही है। गडकरी की बयानबाजी से साफ है उनके निशाने पर सीधे सीधे PM पद है। गडकरी को आरएसएस का करीबी माना जाता है। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद पर वो संघ की पसंद के चलते ही पहुंचे थे। उनके लिए बीजेपी के संविधान में भी बदलाव किया गया था। दावा तो यहां तक किया जाता है कि 2014 और 2019 के लोकसभा चुनावों के समय नरेंद्र मोदी के अलावा गडकरी भी PM पद के दावेदारों में शामिल थे। आरएसएस और बीजेपी की ओर से बीजेपी के बहुमत से दूर रहने की स्थिति में गडकरी को लेकर प्लान भी तैयार कर लिया गया था, क्योंकि संघ और पार्टी के नेताओं को भी भरोसा नहीं था कि बीजेपी अपने दम पर बहुमत हासिल कर लेगी। और इस बार भी दावा किया जा रहा है कि अगर बीजेपी बहुमत से दूर रही तो फिर संघ मोदी की जगह किसी और नेता पर दांव खेल सकता है। फिलहाल पार्टी के अंदर मोदी को कोई चुनौती नहीं दिख रही है, लेकिन जिस तरह से अब गडकरी ने मुखर होकर बोलना शुरू किया है, उससे साफ है कि गडकरी अब PM मोदी के लिए बड़ी चुनौती बनते दिखाई दे रहे हैं। वैसे इस बार बीजेपी के लिए इंडिया गठबंधन की मजबूत चुनौती भी सामने है। साथ ही राहुल गांधी की bharat jodo nyay yatra ने अलग ही पार्टी की परेशानी बढ़ा रखी है। ऐसे में गडकरी का बयान मोदी सरकार की परेशानी बढ़ा रहा है। अगर आपको हमारी आज की ये स्पेशल रिपोर्ट पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब कर लें db live को। नमस्कार।